पॉइंट पांस से लेकर के चॉइस पॉइंट नौ तक देखने को मिलेगे इसमें अगर आपका अठारा पॉइंट पांस से कम होता है लेस देन एटिन पॉइंट फाइब से मैं तो उसे नाम दिया जाता है अंडर वेट के नाम से जाना जाएगा नेक्स बात करते हैं इसमें BMI होती है वो 25 से लेकर के 25.9 तक आपको दे 25 से लेकर के आपका 29.5 25 से लेकर के कितना है 29.9 तक है तो इसे किस नाम से जाना जाएगा ओवर वेट का जाता है तो ये क्या देखने को लेगा आपका ओवर है वेट के नाम से इसे जाना जाता है नेक्स अगर मैं बात करूँ कि इसमें BMI आपके बढ़ेगे बिल्कुल सभी को गुड इवनिंग है गोरे को, रितु को, शिव को बात करते हैं यहाँ पर है अगर आपका OBS कब कहोगे OBS में बहुत सारी stages देखने कुलेगे Stage है First होती है Stage Second होगा Stage Third Stage Fourth Stage Five Hyper OBS आपको देखने कर मिलने वाला है तो बढ़ाते रहेगा यह आपका Stage First में 30 से लेकर के 34.9 तक आपका किसमे होता है Stage First में देखने कुलेगा Stage Second के अगर बात करूं तो 35 से लेकर के 49.9 तक आपका stage है second में देखने कुलेगा stage 3 के बात करते है 40 से लेकर के 45.9 तक आता है यह आपका stage 3 obvious की stage 3 में देखने कुलेगा तो यह 4 के सारे क्या है OBS वाले category में आपको देखने को मिल रहे है next बात करें stage 4 के बाड़े में stage 4 होती है उसमें आपका 45 से लेकर के 49.9 तक है तो यह आपका stage 4 आपको देखने को मिलेगा fifth stage में बात करते है more than 50 से जादा अगर BMI यह तो उसे stage fifth के नाम से जाना जाता है more than 60 होती है तो उसे नाम दिया जाता है high पर obvious के नाम से जाते हाती भाई की तरह एगर कोई person है तो कैसा है high पर obvious आपको देखने को मिलेगा तो यह सारी के सारे BMI से related आपकी question है BMI कोई नाम दिया जाता है QT Let Index के नाम से भी जाना जाता है ये weight को किसमें लेना है, kilogram में और height को किसमें लेना है, meter square में आप सभी के लिए आप क्या है, एक task है या homework मान सकते हैं कि सभी अपनी BMI को निकाल करके आपको comment करना है, second आपका MUAC, MUAC का मतलब होता है mid upper arm है, circumference आपको देखने को मिलेगा, mid upper arm circumference, mid upper arm circumference,